वीके न्यूज राष्ट्र के नाम यूकरेन के नैशनल गार्ड ने अपने ट्यूटर एकाउंट पर एक वीडियो पोस्ट किया है जिसमें दावा किया गया है कि नैशनल गार्ड के अजर्ख लड़ाकों ने रूसी पक्षे लड़ने वाले चेचन बलो के खिलाफ इस्तमाल होने वाली अपनी गोलियों को सुवर की चर्वी में डुबोया है जो ट्विट किया गया है उसमें लिखा है नैशनल गाड के आजियो सेनानियों ने कादरीव के खिलाफ गोलियों को चरबी से गरीस किया रूस और यूक्रेन के बीच चल रहे युद्ध के बीच कई समचार आउटलेट्स ने बताया है कि चेचन लड़ाकों को भी तैनाद किया गया है चेचनिया जरजिया के उत्तर में इस्तित एक रूसी गडराज है चेचन सेना चेचानिया की रक्षा के लिए तैनाद सैनिबल है चेचनिया एक स्वतन्त रिपब्लिक नहीं बलकी रूसी कानूनों और नियमों क्या अंडर आते हैं इनमें अधिकतर मुस्दिम रहते हैं चेचन बलो को दुनिया में सबसे हिंसक और क्रूर सैनिकों में ऐसे एक माना जाता है जिसमें कई रिपोर्टों का दावा है कि उ भी संकेत दिया है कि वो यूक्रेन में अपनी तैनाती के बाद क्यों की ओड़ बढ़ रहे हैं कई रिपोर्ट्स के मताबिक उन्हें यूक्रेनी सेनाओं को भैंकर विरोत का सामना करना पड़ और उनमें से कई सारे मारे गे जिनमें उनके जनर्रल मोगमेद तिशूयों भ सूर को इस्तमाल में हराम माना जाता है मतलब इसलाम में सूरों को पूरी तरीके से हराम माना जाता है हलाकि ट्विटर के नियमों के खंगाले पर ये पता चलता है कि ऐसे मामले में ट्विटर्स का नियम क्या कहता है पर इसे जनहित का मुद्दा बताते हुए एक टैक के सा अथ वीडियो को डेलेट नहीं किया गया है मतलब साफ है कट्रपंतियों को भड़काने एगांक, कट्रपंतियों को मारने के लिए सूर कि चर्बी को यहाँ पर गोलियों मों इसको डुबार है फिर वहाँ पर इस्तवाल किया जा रहा है अब आपकी क्या रहा है इस पूरी खबर को लेकर हमें कमेंट सक्षन में कमेंट करके जरूर बताइए और इसी तमाम बड़ी खबरों को देखने के लिए देखते रहे हैं वीके न्यूज राश्टर के नावर्ग झाल